हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम संदीप है और आज हम लोग बात करने वाले हैं सोसाइटी एक्ट के बारे में। Law relating to society, इस चैप्टर के बारे में भी आज हम लोग डिस्कस करेंगे। एंड ये चैप्टर कहीं ना कहीं बहुत टफ चैप्टर बिल्कुल नहीं है, बहुत ही ईजी चैप्टर, एकदम बच्चा वाला टॉपिक है। I think इस चैप्टर से कम से कम आपका 5 to 8 marks का वेटेज रहता है, ठीक है। एंड ये चैप्टर बहुत ईजी है, मतलब कॉन्सेप्ट एक बार पढ़ते ही समझ में आ जाएगा। एंड कोई ऐसा जरूरी नहीं कि एकदम वर्ड टू वर्ड आपको लिखने हैं, कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी होते ही आप लिख पाओगे। ओके, सो I think ये वीडियो आप लास्ट तक देखोगे। अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देखते हो तो फिर ये चैप्टर आपको पढ़ने का जरूरत नहीं पड़ेगा, एक बार रिवाइज करते ही आपका ये चैप्टर हो जाएगा, इस बात की गारंटी मैं ले रहा हूँ, ठीक है। So law related to society, ये जो सोसाइटी है, Law relating to society, ये सोसाइटी का मतलब क्या होता है पहले ये समझते हैं। क्या वो जो कॉलोनी बनाते हैं हम लोग घर के आसपास, एक फ्लैट दो फ्लैट, मतलब 3-4 बिल्डिंग आपस में मिल गया, वो सोसाइटी बोलते हैं। क्या यहाँ पे उस सोसाइटी के बारे में बात कर रहा है? बिल्कुल नहीं। यहाँ पे हम लोग सोसाइटी की बात करें, आपने कभी एनजीओ के बारे में सुना है? ये रजिस्टर्ड सोसाइटी है जो सोसाइटी एक्ट के अंदर रजिस्टर होती है for promoting some good things, कुछ अच्छे अच्छे चीजों को प्रमोट करने के लिए ये सोसाइटियां रजिस्टर की जाती हैं। एनजीओ का आपने कभी ना कभी नाम जरूर सुना होगा, कोलकाता में वैसे भूमि का नाम तो मैंने सुना है। सो बहुत सारे अच्छे अच्छे एनजीओज है, तो उनका बेसिकली काम क्या होता है? नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इनका काम क्या होता है? वैसे एनजीओ आपका चाहे तो कंपनी एक्ट 2013 में भी रजिस्टर हो सकती है as a section 8 company, but society एक ज़्यादा उनके लिए फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाता है, ज़्यादा आसान हो जाता है कंप्लायंस, ठीक है। तो उनके पास दोनों ऑप्शन है, बट स्टिल लोग सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर होते हैं क्योंकि कंप्लायंस थोड़ा कम है एंड जो प्रोसेस है वो काफ़ी सिंपल है। तो सोसाइटी, जैसे कि हम लोग बात करें एक कंपनी, जैसे लिस्टेड कंपनी है, लिस्टेड बोल सकते हैं, फिर कोई भी company, private company, public company, कोई भी एक कंपनी, ओके, रजिस्टर्ड कंपनी। तो जैसे एक कंपनी है वैसे ही ये कहीं ना कहीं एक सोसाइटी भी होगी। ये भी कंपनी भी एक लीगल एंटिटी है, सोसाइटी भी एक लीगल एंटिटी है, ठीक है। बट कंपनी एंड सोसाइटी के अंदर बेसिक डिफरेंस क्या है? कंपनी हम लोग बनाते हैं प्रॉफिट करने के लिए, हमको ज्यादा प्रॉफिट चाहिए। इस बुक के अंदर, आपके भी बुक के अंदर बहुत सारी गलतियां दी हुई हैं, मतलब गलतियां नहीं बोल सकते, मतलब मिस्टेक बोल सकते हैं, जो इंस्टीट्यूट ने अमेंड नहीं किया अभी तक आपकी। लाइक यहाँ पे हर जगह कंपनीज एक्ट, ये I think ये आपको दिख रहा होगा 1956 वाला कंपनीज एक्ट अभी भी ये लोग मेंशन करके बैठे हुए हैं। कंपनीज एक्ट जबकि 2013 आ चुका है, इतने सालों से कंपनीज एक्ट 2013 चल रहा है, बट अभी भी ये लोग 1956 वाला कंपनीज एक्ट को लिखे रखे हुए हैं। तो यहाँ पे ये लोग बोले हैं for identical purpose non profit organisation can be registered under section 25। 1956 वाले में 25 सेक्शन था, लेकिन 2013 में ये सेक्शन 8 कंपनीज के नाम से जाना जाता है। ओके, एंड ये registration act, society registration act 1860 के अंदर रजिस्टर कर सकते हैं अगर चाहें तो, ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाता है, जो कंप्लायंस है वो थोड़े से कम हो जाता है और थोड़े से इजी हो जाता है comparative to companies. Okay, next दिख रहा है ये स्क्रीन मैनेज करना थोड़ा, वो तुम लोग करता है ना क्या क्या।
हिल शेक कर रहा है, ठीक है, इससे ज़्यादा बेटर नहीं हो सकता। इंट्रोडक्शन, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सोसाइटी के बारे में। ये सोसाइटी एक्ट 1860 का है, ऑफकोर्स बिल्कुल सही सुना आपने, 1860 का ये सोसाइटी एक्ट है, मतलब अंग्रेजों के समय के लाया हुआ ये एक्ट है। तो ये सोसाइटी एक्ट इसके बाद भी क्यों एक्टिव रहा, क्योंकि ये एक्ट इतना अच्छा बना हुआ था, मीन्स उस वक्त हम लोग को लगा कि आज़ादी के बाद यार ये कॉन्सेप्ट हमारे देश में होना चाहिए, सिर्फ गवर्नमेंट ही भलाई क्यों करे, प्राइवेट लोग भी तो भलाई का काम कर सकते हैं। कुछ जो लोग चाहते हैं कि देश में कुछ अच्छा हो वो भी लोग तो कुछ कर सकते हैं, कुछ प्रमोट करना चाहे तो कर सकते हैं। तो इसीलिए ये सोसाइटी एक्ट 1860 अभी भी इन्फोर्स रहा after the constitution of India. Clear. Society act एक लीगल एंटिटी है, आर्टिकल 372 ऑफ the constitution इसको ऑथोराइज कर दिया, ये कॉन्स्टिट्यूशन का भी प्रोविजन इसमें दिया हुआ है। एंड क्या गया, registered society is a legal entity. एक रजिस्टर्ड सोसाइटी एक लीगल एंटिटी है। एक रजिस्टर्ड सोसाइटी क्या है भाई, एक लीगल एंटिटी है, but it is not a body corporate. लेकिन एक बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होगी। हम लोग जानते हैं company is a body corporate, but it is a legal entity. Means legal entity के पास पावर क्या हो जाती है, फिर लीगल एंटिटी बोलते ही हम लोग समझ जाएंगे कि ये केस कर सकती है, इसके पास पावर है कि प्रॉपर्टी एक्वायर कर लेगी, ये केस कर सकती है, इसके ऊपर कोई केस कर सकता है। ये सब चीज किसके पास होती है, जो भी लीगल एंटिटी होते ही ये सभी हक इसको मिल जाते हैं। क्लियर। फिर it can, ये खुद की प्रॉपर्टी रख सकती है, it is capable of being sued and sue कर सकती है। ओके, बस और कुछ डेफिनेशन में और कुछ खास इंट्रोडक्शन में दिया नहीं है। एंड एक चीज, सोसाइटी से रिलेटेड कभी भी कोई भी क्वेश्चन आता है, लाइक अमेंडमेंट का क्वेश्चन आ गया, सोसाइटी को अमेंड करना है, डिसोल्यूशन का क्वेश्चन आ गया, डिसोल्यूशन कैसे करेंगे इसका क्वेश्चन मान लिया जाता है, या फिर आ जाता है कि अमेंडमेंट का क्वेश्चन आ जाता है। तो किसी भी क्वेश्चन में सोसाइटी का इंट्रोडक्शन 2-3 लाइन दे सकते हो, एज पर societies act 1860। फिर सोसाइटी को एक्सप्लेन कर दिए, सोसाइटी किस पर्पस के लिए बनाई जा रही है, कितने लोग बनाते हैं, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दीजिए, ज्यादा से ज्यादा 2 से 3 लाइन, हार्डली 3 लाइन, ठीक है। इंट्रोडक्शन हो गया एंड उसके बाद जो प्रोविजन है उसका हेडिंग डाल के अपने आंसर लिख दिया। क्या होगा ना, इज्जत बढ़ जाएगा आंसर का, मतलब एग्जामिनर को लगेगा कि नहीं बच्चे को कॉन्सेप्ट के साथ साथ ये चैप्टर पता है, ये चैप्टर है क्या, what it is, वो ये जानता है, ठीक है। तो आपको मार्क्स अच्छे मिलने के चांसेस हो जाते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट रजिस्ट्रेशन का बात कर रहे हैं तो कम से कम I think दिख रहा होगा मिनिमम 7 इंडिविजुअल, 7 लोग चाहिए होते हैं कम से कम। अब इस 7 लोग के अंदर जरूरी नहीं कि सिर्फ इंडियंस होने चाहिए, फॉरेनर भी चलेंगे, इंडिया के बाहर वाले हैं वो भी चलेंगे भैया, कोई भी चलेगा, रजिस्टर्ड सोसाइटी भी चलेगी। एक कोई और रजिस्टर्ड सोसाइटी है वो भी चाहती है कि हम भी तुम्हारे कंपनी के अंदर मेंबर बन जाते हैं, बन सकती है। सो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। किस लिए, ये सब अच्छे अच्छे कामों के लिए। I think अच्छे अच्छे काम आपको दिख रहे होंगे। पढ़ते समय रंग बिरंगा इंक यूज किया कीजिए, ताकि जब ध्यान आए बाद में ना, जब बुक वापस खोलो ना तो वो रंग बिरंगा इंक देख के दिमाग में घुसे क्या था उस चैप्टर में पढ़े थे। बैकग्राउंड का नॉइज प्लीज अवॉइड कीजिएगा, पूजा चल रहा है तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, आवाज़ काफ़ी होगा।
बट फिर भी मैंने कोशिश किया है कि नॉइज ना हो, ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। प्रोसीजर ऑफ रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, अब यहाँ पे आते हैं। रजिस्ट्रेशन बेसिकली कोई भी चीज़ भूल जाओ, सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन है, भूल गए, ठीक है। एग्जाम में बैठ के यही सोचेंगे कि रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। एक तो एप्लीकेशन करना चाहिए हमको, एप्लीकेशन किसको करेंगे, रजिस्टरिंग अथॉरिटी को एप्लीकेशन करेंगे कि सर देखिए हमको रजिस्टर करना है अपना, ओके। एप्लीकेशन कर दिए। एप्लीकेशन करने के बाद अगर ये कंपनी के जैसा है तो इसके पास ही मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होगा, राइट, इसका भी बनेगा। लेकिन यहाँ पे डुप्लीकेट वर्ड यूज करेंगे, memorandum of association duplicate bracket में डाल दीजिएगा, ये बनाएंगे, बन गया। जो सब्सक्राइबर्स होंगे मिनिमम 7 पर्सन होने चाहिए, 7 लोग होने चाहिए, 7 इंडिविजुअल होने चाहिए, ठीक है। 7 इंडिविजुअल, ये जो 7 इंसान है, इंडियन चाहे फॉरेनर जो भी होंगे, ये 7 इंडिविजुअल, ये लोग क्या करेंगे भाई, सिग्नेचर करेंगे उसके ऊपर, मेमोरेंडम के ऊपर, क्योंकि हम लोग कंपनीज एक्ट में भी देखे हैं कि मेमोरेंडम में साइन करना होता है सब्सक्राइबर का, यहाँ पे भी सब्सक्राइबर साइन करेंगे। कुछ पैसा देना पड़ेगा वो भी देंगे, फीस जो भी चाहिए होगा वो फीस पे करेंगे। एंड फीस पे करने के बाद एट लास्ट हम लोग क्या करेंगे, रूल्स एंड रेगुलेशन, जैसे आर्टिकल बनाते हैं कंपनीज के अंदर, यहाँ पे भी आर्टिकल्स होने चाहिए, मतलब कंपनी के इंटरनल जो भी प्रोसीडिंग्स है, जो भी कैसे चलेगा, उन सभी चीज को देखने के लिए आर्टिकल्स होते हैं। यहाँ पे आर्टिकल नहीं, यहाँ पे रूल्स है, okay. Rules and regulation bylaws बोल सकते हैं आप इसको, ओके। कहाँ लिखा हुआ है आइए देखते हैं, ये आपके बुक में होना चाहिए, नहीं है तो बुक फाड़ दीजिए, ओके। रजिस्टरिंग अथॉरिटी के पास आप एप्लीकेशन करके भेजेंगे, साइन कौन करेगा भाई, सब्सक्राइबर साइन करेंगे, ओके, ये clear. Memorandum of association in duplicate बनाएंगे, जिसके अंदर क्या क्या होगा, नाम क्या है हमारे सोसाइटी का, दिख रहा है तो ऑब्जेक्ट क्या है हमारे सोसाइटी का, एड्रेस क्या होगा, ऑक्यूपेशन, मेंबर, गवर्निंग बॉडी कौन होंगे, गवर्निंग बॉडी अभी ना, अभी तक पहला वर्ड है ना गवर्निंग बॉडी, इसके बाद हर जगह ये वर्ड चिपकते जाएगा, governing body, governing body, governing body, हर जगह ये वर्ड आते रहेगा, ठीक है। ठीक है, प्लेस ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस, ये रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ होगा, name and address, full signature, सब कुछ 7 मोर पर्सन जो भी है सारा इन्फॉर्मेशन आप दे देंगे। एंड इसके बाद आप rules and regulation by laws अपना बनाएंगे। इन डुप्लीकेट वर्ड जरूर है, इस पे मार्क्स है, आपको डुप्लीकेट वर्ड चिपकाना है। In duplicate sign by at least 3 member of governing body, कम से कम 3 गवर्निंग बॉडी का सिग्नेचर होना चाहिए ना। गवर्निंग बॉडी क्या होता है, वो जो डायरेक्टली पार्लियामेंट के एक्ट के थ्रू पास हुए हैं, ओके, वो सभी गवर्निंग बॉडीज के अंदर आ जाते हैं। एफिडेविट और non judicial stamp paper, दो टाइप का स्टैम्प पेपर होता है, एक जुडिशियल एक non judicial. Non judicial stamp paper पे किसके सामने करेंगे, मींस एफिडेविट करना है, कौन करेगा भाई, प्रेसिडेंट एंड एक ये बाकी लोग, सेक्रेटरी जो होगा, president and secretary non judicial stamp paper पे ओथ अपना लेगा।
ओथ लेगा बाय the oath commissioner के सामने लेगा, नोटरी पब्लिक और मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास, ये पोजीशन के लोग के सामने ही ये लोग ये काम कर सकता है। ओके, नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्री प्रूफ चाहिए होगा। जैसे डॉक्यूमेंट्री प्रूफ में क्या क्या एक्सेप्ट किया जाएगा, रेंट रिसिप्ट हो सकता है, इलेक्ट्रिक का बिल हो सकता है। ओके, ये सब जो भी आपका डॉक्यूमेंट्री प्रूफ की तरह पासपोर्ट हो सकता है आपका, डॉक्यूमेंट प्रूफ की तरह एक्सेप्ट किया जाएगा। रजिस्ट्रेशन फी कैश में दे सकते हैं या फिर डिमांड ड्राफ्ट दे सकते हैं। आप आजकल तो डिमांड ड्राफ्ट ही चल रहा है, कैश तो चल नहीं रहा है, तो डिमांड ड्राफ्ट ही लगेगा। यहाँ पे आप ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर सकते सर, यूपीआई बताइए ना, नहीं बताएगा। रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़ने का मन करे तो दो चार लाइन पढ़ लीजिएगा। रूल्स के अंदर क्या क्या लिखे होंगे, बेसिकली लाइबिलिटीज ऑफ मेंबर्स क्या होंगे, हम लोग कोई पेमेंट नहीं करेगा सब्सक्रिप्शन फी तो क्या करेंगे, किसी को रिमूव करना है तो कैसे करेंगे, किसी को अपॉइंट करना है तो कैसे करेंगे, गवर्निंग बॉडी को हटाना है तो कैसे हटाएंगे, डिसोल्यूशन के समय क्या करना चाहिए, कैसे होगा डिसोल्यूशन। तो ये सभी चीज रूल्स एंड रेगुलेशन के अंदर लिखा रहेगा। बाईलॉज के अंदर क्या लिखा रहेगा, सोसाइटी में बाईलॉज, बाईलॉज के अंदर क्या रहेगा भाई, वही कि हमारा बिजनेस our क्या होगा, ऑब्जेक्ट क्या होगा, बेसिक चीज है ये, I think exam में नहीं आते हैं एंड पढ़ने का जरूरत नहीं है, बस एक बार रीडिंग कर सकते हो अगर बहुत ज्यादा मन करे तो, कि बहुत जल्दी चैप्टर खत्म हो गया और पढ़ने का मन कर रहा है, पर रीडिंग कर लो। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Right and liability of member, एक मेंबर की राइट क्या होती है, ठीक है। पहले ये जानते हैं कि मेंबर होता कौन है भाई, कॉमन सेंस से सोचते हैं मेंबर कौन होता है। अगर हम एक सोसाइटी के मेंबर है तो हम कैसे मेंबर बने होंगे, कंपनी के रूल्स के थ्रू हम अप्रूव होंगे। कॉपी पे ध्यान नहीं, कॉपी पे ध्यान नहीं, मेरे तरफ ध्यान, कॉपी पे ध्यान नहीं चलाएं, ठीक है। अगर हम अपॉइंट हो रहे हैं तो कैसे अपॉइंट होंगे, सबसे पहले तो हम उनके रूल्स के अकॉर्डिंग अपॉइंट होंगे, क्लियर। उनके रूल्स के अपॉइंट, उनका जो रूल्स रेगुलेशन बाईलॉज वगैरह उनके अकॉर्डिंग अपॉइंट होंगे। अपॉइंट होंगे तो कुछ पैसा देना होगा, राइट। मेंबर बने हैं तो पैसा देंगे, तो मेंबर बनेंगे तो सब्सक्रिप्शन फी पे करेंगे, पे कर दिए, सब्सक्रिप्शन फी पे करेंगे तो सिर्फ पे करके घर चले जाएंगे भाई, साइन तो करेंगे ना, कहीं ना कहीं सिग्नेचर तो देंगे। लिस्ट ऑफ मेंबर्स में अपना सिग्नेचर देंगे, तीन काम हो गया। चौथा काम, हम अभी तक रिजाइन नहीं किए, जब तक रिजाइन नहीं किए आप तब तक हम मेंबर रहेंगे, क्लियर। यही चार पॉइंट होने चाहिए। Admitted society according to rules and regulations के हिसाब से अपॉइंट हुआ है, सब्सक्रिप्शन फी दे दिया हम लोग, साइन कर दिया है लिस्ट ऑफ मेंबर्स को, and cease not resign और cease to be member. Resign नहीं किए ना ही सीज हुआ है। सीज मतलब अगर तुम्हारी मेंबरशिप को छीन लिया जा रहा है, नहीं अब तुम मेंबर नहीं रहोगे, हटाओ इसको मेंबरशिप से, तो तुमको हटा दिया जाए। तो ऐसा कब, कौन सा ग्राउंड होगा कि आपको हटा दिया जाए, मीन्स धक्के मार के निकालने वाला नौबत कब आएगा वो देखते हैं। धक्के मार के निकाला जा सकता है अगर आप पैसा नहीं देंगे तो। आपको सब्सक्रिप्शन फी पे करना है, आप सब्सक्रिप्शन फी पे नहीं कर रहे हैं। अब सब्सक्रिप्शन से याद है, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा भाई, सब्सक्रिप्शन इतना देर से कर रहे हैं, कम से कम एक चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो।
Okay, when he has detain any property, कोई प्रॉपर्टी दिए थे लेके बैठ गया या फिर जबरदस्ती हड़प के बैठा हुआ है, तो प्रॉपर्टी लेके बैठा हुआ है तो मेंबर कैसा? कोई प्रॉपर्टी जानबूझ के डिस्ट्रॉय कर दिया, गलती से डिस्ट्रॉय होता है तो ठीक है भाई, माफ भी मिल जाता है, बट डिस्ट्रॉय किया है मतलब कैसे भी डिस्ट्रॉय होना चाहिए, गलती से भी कर रहा है, बेसिकली जानबूझ के कर रहा है तो ही होता। तो इन सभी केसों में अगर कुछ भी हो जा रहा है, जब भी आप कोई भी प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय करें, कोई प्रॉपर्टी लेके बैठ जा रहा है, फिर कुछ भी कर रहा है, तो आपके ऊपर केस किया जा सकता है आपको, एंड सारा कुछ रिकवर किया जा सकता है एक सूट फाइल करके। क्लियर? कुछ ग्राउंड दिए, member is subject to the prosecution punishment as stranger for committing following offence. कुछ कुछ ऐसे चीजें हैं जिनके ऊपर आपको पनिशमेंट मिलेंगे। कौन कौन सी चीजें भैया पनिशमेंट के लिए क्या क्या करना होगा? नहीं, ऐसा नहीं करेंगे कि आपको पनिशमेंट ना मिले। ओके, तो अगर कोई भी चीज जानबूझ के क्या कर रहा है, चोरी कर रहा है, किस अपने ही सोसाइटी में से चोरी कर रहा है, पैसा चोरी कर लिया, सामान चोरी कर रहा है, गलत बात है ना। विलफुली मैलिशियसली डिस्ट्रॉय, जानबूझ के डिस्ट्रॉय कर रहा है, इंजरी कर रहा है अपने प्रॉपर्टीज को, मतलब सोसाइटी के प्रॉपर्टीज को, ठीक है। कुछ मिला था बॉन्ड वगैरह, उनका हम क्या कर रहे हैं, घोटाला वगैरह कर रहा है। तो जब भी कुछ ऐसा उल्टा पुल्टा काम कर रहा है, गलत काम कर रहा है, बेसिक कॉमन सेंस हम लोग सोच सकते हैं, ये सब काम कर रहा है तो निकाल दिया जाएगा। मतलब आपके ऊपर पनिशमेंट, आपको पेनल्टी पे करना पड़ेगा, लॉसेस को ठीक करना पड़ेगा, ये सब चीज आपके ऊपर किया जा सकता है, सूट फाइल किया जा सकता है आपके ऊपर। मेंबर ऑफ सोसाइटी have क्या क्या राइट्स है उनके पास, कि आपको मीटिंग में जाना पड़ेगा, चाहे वो स्पेशल मीटिंग हो या फिर कोई भी मीटिंग हो। अब जाओ भाई मीटिंग में घूम के आओ, वोट दो अपना मीटिंग में, कम से कम कंपनी एक्ट में भी यही पड़े हुए थे हम लोग। डिस्प्यूट वगैरह है जो उसको सॉल्व करो, चाहे मेंबर का हो, सोसाइटी के अंदर के जो भी डिस्प्यूट है उनको सॉल्व कर दीजिए। Rules and regulation, bylaws copy का रूल्स एंड रेगुलेशन जो है उसकी कॉपीज को आप देखिए, पढ़िए, ठीक ठाक है, कुछ गड़बड़ है तो इन्फॉर्म कीजिए। लाइबिलिटी क्या होता है भाई, member may be sued as a stranger of the society. अगर वो क्या हो रहा है, member guilty of any offence, अगर कोई भी ऑफेंस, कुछ भी गलत काम कर रहा है, इमोरल काम कर रहा है, गलत काम कर दिया, इमोरल नहीं मतलब कुछ भी ऑफेंसिव काम कर रहा है, तो पनिशमेंट मिलेगा भाई आपको, स्ट्रेंजर की तरह ट्रीट किया जाएगा। स्ट्रेंजर मतलब होता है कि कंपनी सोसाइटी के आप मेंबर तो हैं, लेकिन आपको मेंबर माना नहीं जाएगा, क्योंकि भैया आप गलत काम किए हो, तो गलत काम किए हो तो आपको आप मेंबर की तरफ नहीं मानेंगे हम। क्लियर? आप बाईलॉज वगैरह को वायलेट कर रहे हैं, guilty of mischief, breach of trust, misapplication of funds, इन सभी चीज़ों में आपको लाइबिलिटीज आ सकती है, आपको पेमेंट करना पड़ सकता है, लॉसेस को ठीक करना पड़ सकता है। Property of the society vested in, तो जैसा हम लोग जानते हैं कंपनी की भी प्रॉपर्टी जो है कंपनी के हाथ में रहती है, राइट, कंपनी के पॉकेट में रहती है। तो सोसाइटी की प्रॉपर्टी कहाँ होनी चाहिए? सोसाइटी के पास। गुड। Now question है, सोसाइटी की प्रॉपर्टी तो सोसाइटी के हाथ में रहेगी। अगर एक कंप्यूटर है सोसाइटी के पास, अच्छा खासा, ठीक है, बहुत हाईटेक कंप्यूटर है, उस कंप्यूटर का देखरेख कौन करेगा? प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, कौन करेगा?
सोचिए, कमेंट सेक्शन में लिखिए फटाफट। एडिट नहीं करना है उस सेक्शन को, ठीक है, जो लिख दिए लिख दिए। ओके, आगे बढ़े। जो भी चीज सोसाइटी के अंदर है, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है, वो सोसाइटी की रहेगी, लेकिन हाथ में किसके रहेगी? ट्रस्टी के। क्योंकि सोसाइटी क्या है, एक रजिस्टर्ड ऑफिस है, बात खत्म, एक कागज है, एक लीगल डॉक्यूमेंट है जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि भैया तुम सोसाइटी की, बात खत्म, और तो कुछ नहीं है सोसाइटी। तो सोसाइटी अपने मन से तो अपनी प्रॉपर्टी की रक्षा नहीं कर पाएगी, राइट। तो सोसाइटी कैसे अपने आप को बचाएगी, उसके लिए ट्रस्टीज बनाए जाते हैं। वो ट्रस्टी क्या करते हैं भैया, वो ट्रस्टी उस प्रॉपर्टी की देखरेख करेंगे, फंड्स को ठीक यूटिलाइज हुआ है कि नहीं, सारा काम कौन करेगा? ट्रस्टी करेंगे। हाँ, क्वेश्चन आता है, बात ठीक है सर, आपका ट्रस्टी कर रहा है, हम मान रहे हैं, अगर ट्रस्टी नहीं लिया तो? ट्रस्टी नहीं देगा ना तो गवर्निंग बॉडी, तब तो सुन रहे हैं ना, वो प्रॉपर्टी गवर्निंग बॉडी के ऊपर वेस्टेड रहेगी, वो प्रॉपर्टी गवर्निंग बॉडी के अंडर हो जाएगी। क्लियर यहाँ तक? वही चीज लिखा हुआ है। सेक्शन 5 बोलता है कि जो भी प्रॉपर्टी है, चाहे वो मूवेबल हो या फिर इमूवेबल, वो सोसाइटी की है, लेकिन वेस्ट रहेगी तो ट्रस्ट के पास। ओके, एंड अगर कोई भी ट्रस्टी नहीं है तो सेक्शन 6 बोलता है कि वो भैया जाएगा गवर्निंग बॉडी के पास। इसके बाद सिविल एंड क्रिमिनल प्रोसीडिंग के अंदर भी वो प्रॉपर्टी जाएगी गवर्निंग बॉडी के पास, रहेगी सोसाइटी की, वेस्टेड मतलब हाथ में किसके रहेगी? गवर्निंग बॉडी के अंदर। क्लियर? ओके, ये हो गया। ये पढ़ने का जरूरत नहीं है, working and management of society इतना बड़ा दिया हुआ है, पढ़ने का जरूरत नहीं है, क्वेश्चन नहीं आता है। एंड अगर मन करे तो फॉर ज्ञान पर्पज आप पढ़ सकते हो, बस नॉलेज मिलेगा और कुछ नहीं। अमेंडमेंट एंड अल्टरेशन, अमेंडमेंट करना है सोसाइटी को, कैसे अमेंड करेंगे हम? अमेंड कर सकते हैं, लेकिन सोसाइटी का जो ऑब्जेक्ट, जो उद्देश्य से हम लोग सोसाइटी को बनाए थे ना, उसको नहीं बदल सकते। हम बनाए थे गरीब बच्चों की मदद के लिए, अब हम बोल रहे हैं नहीं गरीब बच्चों की मदद नहीं करेंगे, ये नहीं कर सकते। अल्ट्रा वायलेट नहीं करना चाहिए, अल्ट्रा वायलेट ऑब्जेक्ट क्लॉज को अल्ट्रा वायलेट नहीं कर सकते हैं, उसको भी चेंज करने का तरीका है। अल्ट्रा वायलेट को हम चेंज नहीं कर सकते हैं, पहली बात। अमेंडमेंट लाएंगे तो सबसे पहले अमेंडमेंट का प्रपोजल कौन देगा? गवर्निंग बॉडी प्रपोजल लेकर आएगा कि भैया हम लोग को चेंज करना चाहिए। प्रपोजल कहाँ से आना चाहिए? पहली बात governing body. Submission of the proposal by the governing body to the member of society. Clear? 10 दिन का नोटिस है यहाँ पे, कंपनीज वाला 21 डेज क्लियर नोटिस नहीं है, यहाँ पे 10 डेज का नोटिस है। ठीक है, हम लोग स्पेशल जनरल मीटिंग होल्ड कर रहे हैं, इसके लिए 10 डेज का नोटिस देंगे। एंड फिर हम लोग स्पेशल मीटिंग कन्वे कर रहे हैं, वर्ड स्पेशल आना चाहिए, ठीक है। स्पेशल मीटिंग, सिर्फ मीटिंग लिखेंगे तो मार्क्स कटेगा भाई। स्पेशल मीटिंग 10 डेज का, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अमेंडमेंट वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अमेंडमेंट डिसोल्यूशन है, सूट वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो 10 डेज का नोटिस है, क्योंकि इसमें कुछ टेक्निकल वर्ड्स है, लाइक स्पेशल नोटिस है, ओके, गवर्निंग बॉडीज, 10 डेज का नोटिस चाहिए, किसको देंगे? To member holding special general meeting.
स्पेशल मीटिंग करेंगे जिसमें 3/5 ऑफ मेंबर, हाँ बिल्कुल सही, 3/5, ना ही 50% ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन नहीं है, ना ही स्पेशल रेजोल्यूशन है, यहाँ पे 3/5 है, अलग ही डिमांड किया गया सोसाइटी एक्ट के द्वारा। 3/5 ऑफ मेंबर का अप्रूवल लेंगे। आज मीटिंग के अप्रूवल हो गया सर, बस अमेंडमेंट कर देंगे? नहीं, एक महीने बाद आइए फिर मिलो, एक महीने बाद फिर से मिलो, फिर से मीटिंग रखो। एक महीने तक लोग सोचेंगे उस अमेंडमेंट के बारे में, सोचने के बाद फिर से 3/5 ऑफ the member का वोट लो एंड इसको अप्रूव करवा दो। अब जब अप्रूव हो गया ना तो हम लोग मानेंगे कि भैया हाँ अब हमारा काम सक्सेसफुल हो गया, अमेंडमेंट हो गया हमारा। Clear. Suit by and against society. Normally कोई भी केस करना है तो कौन करेगा? सोसाइटी कर सकता है, लेकिन सोसाइटी तो एक रजिस्टर्ड ऑफिस है, कैसे करेगा भाई? उसका प्रेसिडेंट कर सकता है, उसका सेक्रेटरी कर सकता है। ओके, now अगर उसके ऊपर करना है तो किसके ऊपर करेंगे? प्रेसिडेंट के ऊपर करेंगे, चेयरमैन के ऊपर कर सकते हैं, सेक्रेटरी के ऊपर कर सकते हैं, ट्रस्टी के ऊपर कर सकते हैं, या फिर किसी और ऐसा इंसान जिसका नाम गवर्निंग बॉडी बता दिया है कि इसके ऊपर जो भी केस करना है करना होगा। ओके, गवर्निंग बॉडी बताया गया, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है determined by the rules and regulation, if there is trustee determined by the rules, sorry rules and regulation के थ्रू बताया हुआ है, या फिर if there is no person prescribed then the name of the person as appointed by the governing body. जो भी नाम रूल्स में उनके लिखा हुआ है उसके ऊपर हम लोग केस करेंगे। अगर रूल्स में कुछ नहीं लिखा है तो गवर्निंग बॉडी किसी बंदे को बता देगा कि इसके ऊपर केस कर लो, बंदा यूज करे सिर्फ word. Such person as appointed as a governing body for the occasion. And अगर कुछ भी ऐसा नॉमिनेट नहीं किया हुआ तो मतलब गवर्निंग बॉडी भी नहीं बताया और रूल्स में भी कुछ नहीं लिखा है तो हम केस ही नहीं कर सकते हैं। कर सकते हैं। अगर कुछ नहीं बोला है तो चुपचाप तुम प्रेसिडेंट के ऊपर केस कर दो, सेक्रेटरी के ऊपर केस कर सकते हो, या फिर ट्रस्टी के ऊपर केस कर लो, चेयरमैन के ऊपर कर लो, इन चारों में से किसी के ऊपर कर दो, बात खत्म। चारों के ऊपर मत कर देना, किसी एक पे कर सकते हो, एनीवन। अगर मान लो सूट किसी प्रेसिडेंट के ऊपर किया जाए, प्रेसिडेंट मर गया, डेथ हो गया बेचारे का, तो क्या वो सूट कैंसिल हो जाएगा? नहीं, जो उसका सक्सेसर आएगा ना उस प्रेसिडेंट की जगह जो नया प्रेसिडेंट आएगा, और वो सूट उसके सर पे आ जाएगा। तो जिसका भी नाम पे केस है उसके हटने के बाद नेक्स्ट पर्सन जो भी उसका सक्सेसर अपॉइंट होगा उसके ऊपर वो केस कंटिन्यू चलेगा, चाहे वो सिविल हो या फिर अगर वो ऑफिस ही रिजाइन कर देता है तो भी केस तो चलता रहेगा, जस्टिस तो मिलना चाहिए। Amalgamation and division of society. Amalgamation क्यों करेंगे पहले ये लिखना, पहले सोसाइटी क्या होता है वो लिखेंगे, फिर अमलगमेशन क्यों करेंगे वो लिखेंगे। हम लोग बेटर यूटिलाइज करना चाहते हैं क्या चीज, प्रॉपर्टी को, रिसोर्सेज को, इन सभी चीज को और अच्छे से यूटिलाइज करना चाहते हैं। हमारा इच्छा बहुत, हमारा जो इंटेंशन है बहुत ही पवित्र है, बहुत अच्छा है। और इस केस के अंदर ये डिसाइड हुआ था कि कुछ कुछ कौन कौन से फॉलोइंग प्रोसेस को फॉलो करना मैंडेटरी होता है। तो ये केस लिख दोगे तो मतलब आंसर में चार चांद लग जाएगा।
Submission of the proposal and ये प्रपोजल ऑब्वियस सी बात है गवर्निंग बॉडी के थ्रू आना चाहिए, राइट। प्राइवेट जो मेंबर्स है वो नहीं करेंगे, गवर्निंग बॉडी ही सब प्रपोजल लेके आ रही है। यहाँ भी प्रपोजल गवर्निंग बॉडी लेके आएगी। 3/5 ऑफ the majority का अप्रूवल होगा। ओके, नोटिस जाएगा। ओके, कुछ टेक्निकल एरर हो गया था, सॉरी। सो नोटिस जाएगा यहाँ पे, 10 डेज का नोटिस जा रहा है फिर से, and 3/5 majority of members के अप्रूवल ले लिए, अमलगमेशन कर रहे हैं हम लोग। ओके, एंड फिर अनदर दूसरा स्पेशल जनरल मीटिंग फिर से एक महीने बात करेंगे। दो बार हम लोग दो बार मीटिंग करना पड़ रहा है। एक बार अमेंडमेंट जब किए थे तभी भी दो बार अमेंडमेंट, दो बार ये वाला किए थे, स्पेशल जनरल मीटिंग किए थे। जब हम लोग अमलगमेशन कर रहे हैं तभी भी दो बार स्पेशल जनरल मीटिंग लेंगे, ठीक है। 3/5 ऑफ the member हर जगह रहेगा। एंड एक चीज, हर चीज का प्रपोजल कौन देगा, गवर्निंग बॉडीज देंगे। क्लियर यहाँ तक। डिसोल्यूशन के बारे में बात करते हैं। अब एक चीज, इसके ऊपर जब आंसर लिखना आएगा तो थोड़ा अच्छे से लिखना होगा। मतलब मान लो ये 4 मार्क्स 5 मार्क्स के लिए आता है तो ये 3 लाइन तो आपको एज it is देखना होगा, जरूरी नहीं है वर्ड टू वर्ड छापना, बट अच्छे से लिखना होगा। नेक्स्ट, आपको ये ऊपर वाला लाइन भी छापना होगा कि क्या उद्देश्य क्या है मेरा अमेंडमेंट करने का, अमलगमेशन करने का। तीसरा, इंट्रोडक्शन चाहो तो डाल सकते हो, सेक्शन नंबर डाल सकते हो, कंक्लूजन डाल सकते हो। इज्जत बढ़ जाएगा आंसर का, इज्जत जैसे ही बढ़ेगा ना मार्क्स बढ़ जाएगा आपका। डिसोल्यूशन ऑफ सोसाइटी, सोसाइटी को डिसोल्यूट कैसे करेंगे, आप डिसोल्यूट कैसे करेंगे। प्रपोजल कौन देगा, गवर्निंग बॉडी देगा एज it is. यहाँ पे फिर से स्पेशल जनरल मीटिंग करेंगे, 3/5 लोग का अप्रूवल लेंगे, वो सब कुछ करेंगे। एंड डिसोल्यूशन उसी मीटिंग में आप अप्रूव कर लो या फिर आगे बाद में लेटर ऑन अप्रूव कर लो। अप्रूव हो गया, डिसोल्यूशन एक्सेप्ट हो गया, दो बार मीटिंग करने का जरूरत नहीं है। हर बार दो बार मीटिंग, दो बार मीटिंग कर रहे थे ना, इस बार दो बार मीटिंग चाहिए ही नहीं, दो बार मीटिंग नहीं लगेगा, एक बार मीटिंग से काम हो गया, सुन लिया ये लोग। अब प्रॉपर्टी को डिस्पोज कर देंगे, क्लेम वगैरह जो लाइबिलिटीज है उसको पेड ऑफ करेंगे, एसेट्स जो भी आएगा उसको सेल करेंगे, तो ये सारा कुछ डिसोल्यूशन के अंदर हो जाएगा। एक बार लाइबिलिटी पे हो गया एंड एसेट जो फंड है मेरे पास सरप्लस बच गया, तो वो क्या करेंगे, हम रख लेंगे। क्या वो पैसा मेंबर्स का हो गया? नहीं हुआ मेंबर्स का। वो सारा का सारा पैसा किसके पास जाएगा, गवर्निंग बॉडीज के पास चला जाएगा। सॉरी, वो सारा का सारा पैसा चला जाएगा दूसरे सोसाइटी के पास जाएगा, not governing body. या तो स्टेट गवर्नमेंट ले लेगी, या तो वो सारा कुछ, चाहे वो एसेट हो, पैसा हो, कुछ भी हो, या दूसरे किसी अच्छे सोसाइटी के पास जाएगा, या तो स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा। अब इन दोनों में से किसी एक के पास जा सकता है। क्लियर, यहाँ तक तो हो गया। पावर एंड ड्यूटी क्या है रजिस्ट्रार के पास, पावर एंड ड्यूटी क्या है, 5 लाइन पढ़ सकते हो, 2-4 लाइन पढ़ सकते हो, कॉपी वगैरह मंगवा सकता है, इन्फॉर्मेशन जब चाहे मांग सकता है, इन्वेस्टिगेशन कर सकता है, रूल्स वगैरह दे सकता है, नोटिफिकेशन दे सकता है, आपको ऑर्डर दे सकता है, यही सब बेसिकली होगा। डिस्प्यूट वगैरह को रिमूव कर सकता है, लिक्विडेटर अपॉइंट कर सकता है। तो बेसिक से पॉइंट्स है जो चीज़ हम लोग मतलब बिना पढ़े भी कॉमन सेंस से लिख सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है।
एंड और इस चैप्टर के अंदर कुछ भी नहीं है, डिसोल्यूशन भी हो गया है, ये चैप्टर खत्म। ट्रस्ट का वीडियो मैंने पहले ही बना दिया है एंड ट्रस्ट का वीडियो I think आपने देख लिया होगा, नहीं देखा है तो वीडियो देख लो, वीडियो अपलोड हो चुकी है। एंड वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करो एंड इस वीडियो को जितना हो सके सबके साथ शेयर करो, हर एक फ्रेंड के साथ, हर एक दोस्त के साथ, जो भी है सबके साथ शेयर कर दो, ठीक है। फटाफट दबा के शेयर होना चाहिए एकदम। ये चैप्टर इतना मेहनत से अपलोड करवाया हूँ, चैप्टर समझ में आया तो सब्सक्राइब तो जरूर करना। और ऐसा बहुत कम ही लोगों का जिसको सब्सक्राइब समझ में नहीं आया होगा अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो। अगर इसके बाद भी आपको कोई क्वेरी है तो आप मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप मेरे को जब मन करे तब व्हाट्सएप कर सकते हैं। एंड कमेंट सेक्शन आपके लिए फ्री है, जब भी मन करे आप लिखिए, हम हर एक कमेंट का रिप्लाई देते हैं। एंड आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं फॉर एनी अदर क्वेरी। कभी कभी कमेंट में भी आप नंबर देते हैं कि बहुत बड़ा क्वेरी रहता है तो कमेंट सेक्शन में सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है, तो हम कमेंट में अपना नंबर देते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन में भी मेरा नंबर है। ये वाला पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप वहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।